नमस्कार, और एक बार आप सभी लोगों का फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने ही चैनल Wasty Besty पर। और आज हम लोग बनाएंगे अपनी किचन वेस्ट से compost. पर आज पहले का जो वीडियो शेयर किया हुआ है उससे आज का थोड़ा सा डिफरेंट होगा, थोड़ा नहीं यकीनन बहुत ज़्यादा। इसको बनने के लिए आपको बिल्कुल भी वेट नहीं करना है। आप इसमें पौधे भी उगाएंगे, अपनी compost भी तैयार करेंगे, यानी कि टू इन वन। तो इस टू इन वन compost को हमें कैसे बनाना है, बहुत आसान तरीके से, बदबू का तो कहीं नामो निशान नहीं होगा। आप एक बार बनाएंगे तो यकीनन आप बार बार बनाना चाहेंगे, क्योंकि जब इसमें बदबू नहीं आएगी, हाँ मेजर जो प्रॉब्लम है आप सभी की तो इसकी दुर्गंध से ही है। और जब इसमें दुर्गंध एक भी नहीं आएगी ना तो आपकी स्टोरेज की प्रॉब्लम कि आपको किन पॉट्स में बनाना है, और ना ही दुर्गंध की प्रॉब्लम। जब दोनों इसमें प्रॉब्लम है ही नहीं तो निश्चित रूप से आगे से आप अपनी किचन का कचरा नहीं फेंकेंगे। आप अपने किचन का कचरा ऐसे ही यूटिलाइज करेंगे अपने पौधों में, अपने गार्डन में, और अपने पर्यावरण को भी हरा भरा बनाएंगे। हाँ, वीडियो शुरू करने से पहले वही सेम रिक्वेस्ट आपसे फिर से करना चाहूँगी कि अगर वीडियो पसंद आता है, नहीं अगर नहीं, अगर नहीं लगाऊंगी, क्योंकि आज का ये वीडियो आपको यकीनन पसंद आने ही आने वाला है, क्योंकि जो मेजर प्रॉब्लम थी उसको हमने हटा दिया तो यकीनन आपको पसंद आएगा। तो प्लीज़ एक अपना वैल्यूएबल लाइक ज़रूर छोड़ें। साथ ही साथ अगर चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को subscribe भी कर लें। आज का वीडियो शुरू करूं उससे पहले हम लोग चलेंगे एक कदम पीछे, यानी कि अपने पिछले वीडियो की तरफ। और सबसे पहले तो माफ़ी भी मांगना चाहूँगी आप लोगों से कि आप में से काफ़ी सारे लोगों को थोड़ा सा कन्फ्यूजन हुआ कि इसको बनाने में कितना वक्त लगेगा। तो देखिए, ये सारा का सारा वक्त डिपेंड करता है हमारे मौसम के ऊपर। आप सभी लोगों को पता है कि गर्मियों में चीज़ें हमारी जल्दी सड़ती हैं, जल्दी गलती हैं, तो जाहिर है कि अगर गर्मियों में बना रहे हैं तो इसमें वक्त कम लगेगा और सर्दियों में ये थोड़ा सा वक्त ज़्यादा लेंगे। आप वैसे भी जब भी आप बना रहे हैं तो खाद को बनाने में आप कभी भी जल्दबाजी ना करें। ढेर सारे आप पैकेट्स बना के छोड़ दें, बारी बारी से आप इनको इस्तेमाल करते रहें। पैकेट आप खोल के देख भी सकते हैं। पूरा का पूरा अगर आपका मटेरियल सड़ गया, गल गया, एकदम बारीक सा आपका बुरादा बन गया, इसका मतलब आपकी प्रॉपर तरीके से खाद बन चुकी है। अधकचरी खाद आप कभी भी ना यूज करें। वो खाद आप जिस पर्पज़ से यूज कर रहे हैं तो शायद आपका पर्पज़ सॉल्व ना हो और शायद वो आपके पौधों को कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचा जाए। तो इसको पूरा समय लेने दें जितना इस खाद को बनने के लिए समय चाहिए। अच्छे से आपकी प्रॉपर एक चूरा बुरादा बनना चाहिए। दूसरी एक और बात देखिए, जब भी मैं बनाती हूँ तो मैं इस तरह से देखिए मेरे सारे छिलके मेरे गले हुए हैं, यानी कि मैंने इन छिलकों से पहले तो बनाया हुआ है अपना compost ही। आप लोग अगर बनाना चाहते हैं, नहीं बनाया अभी तक, तो आपके ही दूसरे चैनल जुगाड़ू भेजती पे इसका मैंने कुछ दिन पहले ही वीडियो शेयर किया हुआ है, आप लोग भी बनाइए और उसके बाद फिर इससे अपनी इस तरह से खाद बना लीजिए। तो देखिए इससे भी कहीं ना कहीं फ़र्क पड़ता है। आप देख रहे हैं कि मेरे छिलके काफ़ी हद तक गले हुए हैं।
अब जब इन छिलकों से, इस कचरे से आप अगर खाद बनाएंगे तो जब ये पहले ही काफ़ी गल चुके हैं तो ये बाद में कम वक्त लेंगे, और अगर आप अपने फ्रेश यूज कर रहे हैं तो जाहिर है कि उसमें ज़्यादा वक्त लगेगा। दूसरी एक और चीज़ देखिए, मैंने इसको छोटे पीसेस में नहीं काटा क्योंकि मैंने इसकी compost Tea बनाई तो मुझे ज़रूरत नहीं महसूस हुई। पर अगर आप फ्रेश अपना छिलके यूज कर रहे हैं तो उनको थोड़ा सा छोटे छोटे पीसेज में इनको तोड़ दें, जिससे कि इनको गलने में इनकी थोड़ी सी मदद हो पाएगी और जो गलने की इनकी प्रक्रिया है तो थोड़ी सी तो फास्ट हो जाएगी जब आप इसके छोटे छोटे पीसेज कर देंगे। तो इन दोनों चीज़ों का ध्यान रखें। अगर आप इस तरह से गला के यूज कर रहे हैं तब भी कम वक्त लगेगा, और अगर फ्रेश यूज कर रहे हैं तो इसको छोटे छोटे बारीक बारीक टुकड़ों में ज़रूर काट लें। और चलिए अब हम लोग बनाते हैं। देखिए ये सारा मेरा Kitchen Waste हो गया। अब इसमें मैं मिला रही हूँ थोड़ी सी कोकोपीट। कोकोपीट की भी मात्रा आप 20 से 25% तक मिला सकते हैं, जितना आपका टोटल आपका ये Kitchen Waste है। सेम इसी मात्रा में मैंने पिछले वीडियो में मिलाया हुआ था। देखिए दूसरी चीज़ मैं क्या मिला रही हूँ, ये मेरी होममेड नीम खली। इसका भी कुछ दिन पहले ही आपके ही दूसरे चैनल जुगाड़ू Wasty पे इसका वीडियो शेयर किया हुआ है। जो लोग देखना चाहते हैं तो इन सबके लिंक आपको मिल जाएंगे, आप लोग चेक कर सकते हैं। और ये नीम के पत्तों से मैंने अपनी होममेड खली बनाई हुई है। अब इसकी मात्रा अगर आप कम या ज़्यादा जो भी लेते हैं तो आपका कुछ भी नुकसान नहीं होने वाला। आप जितने चाहें उतने इसमें ये पत्ते मिला सकते हैं। और अगर आप अपनी रेडीमेड नीम खली मिला रहे हैं तो बस आपकी 10% ही पर्याप्त है। सिर्फ 10% आप इसमें अपनी नीम खली रेडीमेड अगर मिला रहे हैं तो उससे काम हो जाएगा। और अगर पत्तियां मिला रहे हैं तो आपकी जितनी मर्जी हो उतनी मिला सकते हैं। बस आप अपना जो भी आप जिस पॉट में बनाना चाहते हैं वो पॉट चूज करेंगे। और देखिए इसकी मिट्टी हमें खाली करनी होगी। इस पूरे गमले की मैं मिट्टी निकाल रही हूँ। इसमें हमें बनानी है जगह अपना ये वेस्ट भरने के लिए। देखिए इतना मैंने खाली कर दिया। नीचे अभी मेरी मिट्टी है, पूरा हमें नहीं खाली करना है क्योंकि हमें दोनों नीचे और ऊपर दोनों जगह मिट्टी की अपनी लेयर लगानी है। तो एक लेयर हमारी नीचे है और अब ये सारा का सारा मिक्सचर हम लोग इसमें डाल देंगे। ये देखिए ये सारा हमने भर दिया अपने गमले में। अच्छे से हम इसको दबा देंगे और बस इसके ऊपर अब हम लोग लगाएंगे अपनी मिट्टी की एक और लेयर। ये जो हमने मिट्टी निकाली थी इसकी हम एक ऊपर से मोटी सी लेयर और लगा देंगे। ये देखिए अब ये बेड हमारा बन के तैयार हो गया। ये देखिए, अब मैं अपना इसमें बोने जा रही हूँ सरसों, चूँकि आप मेरे पास अभी कोई पालक के बीज नहीं है, अदरवाइज मैं पालक बो देती। आप अगर इसमें धनिया बोना चाहें तो धनिया भी बो सकते हैं, पालक भी बो सकते हैं, पर एक चीज़ का ध्यान रखें, जो भी बोएं इसमें लीफी वेजिटेबल्स ही आप बो सकते हैं। तो देखिए मैं इसमें बो रही हूँ अपना सरसों। आप अपने हिसाब से चुन लें कि आपको इसमें क्या बोना है। सरसों के ऐसे ही सूखे हुए दाने हैं, सरसों को हमें कुछ भिगोना नहीं होता, कुछ भी नहीं करना होता है। सिंपली आप जो किचन में सरसों यूज करते हैं वही काली वाली सरसों है, बड़ी वाली जो हम लोग तड़का वगैरह लगाते हैं वही सरसों है। और ऊपर से देखिए हल्की सी हमें एक मिट्टी की लेयर लगानी है या कोकोपीट की, दोनों में से कोई एक चूज कर सकते हैं आप। मैंने नीचे थोड़ी सी मिट्टी डाल दी और देखिए सिर्फ आप लोगों के दिखाने के लिए ही मैं थोड़ी सी ऊपर से कोकोपीट डाल रही हूँ। आप दोनों में से एक डाल सकते हैं या दोनों मिला के डालें। थोड़ा सा हम लोग पानी का छिड़काव करेंगे, बहुत हल्के हाथों से ही पानी का छिड़काव करेंगे। सिर्फ उतना ही करना है जो हमारी मिट्टी के ऊपर वाली लेयर है सिर्फ वो गीली हो जाए। ऊपर से देखिए एक न्यूज़पेपर से मैं इसको ढक देती हूँ। ये भी ऑप्शनल है, आप नहीं चाहें तो नहीं ढकना चाहते हैं तो ना ना ढकें। इसको ढकने से बस सिर्फ एक काम हो जाता है कि देखिए जल्दी से हमारे अंकुर निकल आते हैं। देखिए तीसरे दिन ये नन्हे नन्हे से अंकुर हमारी दुनिया में आने के लिए कितने बेताब हो रहे हैं, ये देखिए। और ये देखिए पाँचवें दिन का रिजल्ट, और ये देखिए दसवें दिन का रिजल्ट, ये रहा लहलाती हुई सरसों। हमारे नीचे इसी पॉट में बन रही है compost, ऊपर से हमारी उग रही है सरसों। तो देखिए हो गया ना हमारा टू इन वन। बहुत कारगर है तरीका, कोई भी डाउट ना करें। मैंने भी फेब में इसी तरह से अपना compost बना के उसमें लगाया था पालक, तो मुझे लगा कि हाँ अच्छा काम करता है, तो इसलिए अभी आप लोगों से शेयर भी कर रही हूँ। बनाइएगा इसी तरह से आप भी अपना टू इन वन तरीका अपनाएं, compost भी बनाएं, अपनी सरसों भी उगाएं, धनिया उगाएं, जो भी पत्तेदार सब्जियां उगाना चाहते हैं उगाएं। उम्मीद है कि वीडियो पसंद ज़रूर आया होगा। तो जाहिर है कि आप लोग लाइक किए बिना कतई नहीं जाएंगे। जल्दी मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक आप लोग भी इसी तरह से एंजॉय करें और खुश रहें। Thank you.